Hello guys and welcome back to my channel. तो आज हमारे पास है Apache R R three ten B S four variant और ये मैंने बाय किया था 2018 में सितंबर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका Ownership Review और जानते हैं इसमें क्या क्या मैं आपको डिटेल बताता हूँ। और ये जो Video होगी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी, तो इस Video को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो मैं आपको इस Video में बताऊंगा काफ़ी नई चीज़ें जो आपको I think किसी Video में आपको बताई होगी। तो इसमें पहले होंगे वो सारे क्वेश्चंस जो आपने मुझे कम्युनिटी पोस्ट में पूछे थे, तो वो उन सभी के आंसर दूंगा। और बात करेंगे सर्विसेज की, तो इसकी फोर्थ और पेड सर्विस कितनी होती है जितनी हम कराते हैं फोर्थ से सिक्स तक, उन सब की मेरे पास लिस्ट है और मैं आपको इसके स्क्रीन पे भी दिखाऊंगा। और बात करेंगे इसके एक्सपेंसिव पार्ट्स की, तो इसके कितने एक्सपेंसिव पार्ट्स हैं और इसमें कंपनी ने इसमें कुछ पार्ट्स की जो कॉस्ट है वो कम भी करी है और कुछ जो इसके एक्सपेंसिव है। तो फर्स्ट बात करते हैं हम इसके लुक की। तो एंगल चेंज, तो भाई लुक इसका एक नंबर है और कोई भी आप इसमें सिक्स हंड्रेड सीसी तक जितनी बाइक्स हैं वो आप इसमें देखोगे तो आपको लुक में कोई कमी नहीं लगने की। इसे आप किसी एंगल से देखो, हर एंगल से आपको एकदम बेस्ट और बढ़िया लुकिंग बाइक आप कह सकते हो। और ये ऑलमोस्ट सिक्स हंड्रेड सीसी लगती है और रियल लाइफ में आप देखोगे तो आपको और ही अच्छी लगेगी। और आपकी इसका लुक की बात करें तो एक बार आप इसे कहीं भी लेके जाइए, मुंडिया घूम जाएगी लोगों की और <laughs> बढ़िया है एकदम लुक। ये लुक के मामले में कोई शिकायत नहीं है। और बात करते हैं इसकी क्या टूरिंग मोड की, तो टूर हम इस पर कर सकते हैं तीन सौ किलोमीटर तक। तीन सौ किलोमीटर के बाद आपका जो है हाथ दर्द करेंगे। और मैंने इस पर पाँच सौ किलोमीटर की राइड करी थी, राजस्थान से लेके मैं आया था इसमें यूपी तक, गाजियाबाद तक आया था लेके। तो उसमें मेरे को तीन सौ किलोमीटर के बाद जो है इसमें पेन होने लग गया था हाथ में, और थोड़ा सा यहाँ पे रिस्ट में हुआ था और बैक में नहीं होता है क्योंकि इसका जो राइडिंग पोस्चर है वो इतना एग्रेसिव नहीं है। मैं आपको एक बार इसे बैठ कर दिखाता हूँ। तो जैसे हम इसे बैठते हैं और इसका राइडिंग पोस्चर जो है वो एग्रेसिव नहीं है इतना। तो जैसे आप देखिए इसमें लेग्स जो है मेरे अच्छी तरीके से आ रहे हैं और मैं इसमें कंफर्टेबली राइड कर सकता हूँ तीन सौ किलोमीटर तक। और आप चाहे तो इसे एग्रेसिवली चला सकते हैं, थोड़ा सा पीछे बैठिए, इसमें गैप दिया हुआ है सीट के अंदर, अगर आपको इसे थोड़ा एग्रेसिव चलाना हो तो, तो थोड़ा ऐसे झुक के इसे आप चला सकते हैं। और कंफर्टेबल के लिए थोड़ा सा आगे इसमें थोड़ा सा स्लाइड हो जाइए। तो इसके अंदर काफ़ी अच्छी बात है, कंपनी इसकी जो सीट की हाइट है मतलब जो विड्थ है वो थोड़ी सी बढ़ा बढ़ाई हुई है, इस वजह से आपको काफ़ी अच्छा इसमें कंफर्टेबल मिल जाता है और आपको इसमें किसी भी स्टाइल में चलाने की कोई दिक्कत नहीं आने की है। तो ये था इसका राइडिंग स्टाइल और राइडिंग मोड मैंने आपको बता दिया। और इसमें कंफर्टेबल राइड जो है वो तीन सौ किलोमीटर तक है। तीन सौ के बाद आपको इसमें थोड़ा सा पेनेज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप जब भी इसे लॉन्ग राइड करें तो थोड़ा रेस्ट लीजिए पाँच मिनट का बीच में, या फिर आप कहीं भी डेढ़ सौ, दो सौ किलोमीटर बाद आप इसे रेस्ट ले सकते हैं। अगर आपको पाँच सौ किलोमीटर की कंटिन्यू राइड करनी है तो उसमें आपको ढाई सौ का गैप ले लीजिए, तो अच्छा रहेगा इस बाइक के लिए भी और आपके लिए भी। चलिए बात करते हैं इसके बैक, इसकी जो पिलियन बैठता है तो उसका कंफर्ट कैसा आता है। तो Pillion Seat मैं कह सकता हूँ इसमें बिल्कुल भी कंफर्ट नहीं है। अगर आप इसमें कोई राइडर है आपके साथ, वो इसमें कम से कम आपको पचास तो मैं नहीं बोल सकता तीस किलोमीटर तक मैक्सिमम इसमें बैठ सकता है, वो झेल सकता है आपको। क्योंकि इसमें जो है इसका कंफर्ट हम डिसकंफर्ट कह सकते हैं। कैसे? क्योंकि एक तो सीट की छोटी है, थोड़ी सी हार्ड है और पकड़ने के लिए आपको, आपको एक ही तरफ से ग्रैब मिल जाता है आपको। जब भी आप इस बाइक को लॉन्ग राइड के लिए ले जाएँ तो इसमें बंदा जो अकेला ही जाएगा। तो लॉन्ग राइड के साथ साथ ये जो है बाइक अच्छा माइलेज भी देती है। तो आपको अगर City में चलानी हो तो City में आपको ये थर्टी के एम पी एल अप्रोक्स आपको देगी। और अगर हम Highway की बात करें तो आपको 35 से 32 तो मुझे मिला है रियल में, 32 मिला है मुझे। अब 150 से ऊपर मैंने क्रूजिंग करी थी 5-6 मिनट के लिए और 120 की स्पीड पर और 150 तक की हम स्पीड पे। और अगर आप जाते हो लॉन्ग राइड पर तो ये आपको देगी 35 से लेकर 36 के एम पी एल तक आपको आसानी से मिल जाएगा। अगर थोड़ा सा इसे स्ट्रेच करते हो, 150 से ऊपर ले जाते हो और आपको 120 तक करोगे तो अच्छा मिलेगा, 150 तक ले जाओगे आप 150 के एम पी एस तक तो आपको ये 32 तक का 30-32 का आपको एवरेज देगी अच्छी तरीके से 160 और 150 की स्पीड तक। तो ये इसका माइलेज। कुछ लोगों का ये भी कहना था कि इस बाइक के अंदर वाइब्रेशन है, तो हाँ मैं मानता हूँ इसमें वाइब्रेशन है, पर इतने भी नहीं है कि आप इसे आर ई से कंपेयर करने लगो। इसमें बिल्कुल भी आपको स्मूथनेस, इसमें 100 की स्पीड तक आपको ऐसे वाइब्रेशन नहीं मिलते हैं। 100 की स्पीड के बाद आपको इसमें फील होंगे वाइब्रेशन कहाँ पर, तो थोड़ा हमारा रखा इसमें टैंक बार के अंदर, थोड़ा फुट बैग के अंदर होंगे और सीट के अंदर थोड़ा बहुत होंगे। पर अब जो इसका bs6 variant आएगा उसके अंदर आपको वाइब्रेशन जो है फिक्स पूरी प्रॉब्लम से आपको पूरी तरीके से जो वाइब्रेशन वो पूरी तरीके से फिक्स हो जाएंगे और आपको कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं मिलेगी। तो यही था इसके अंदर। ये मेरा मॉडल है 2018 सितंबर का और मैं चला चुका हूँ 7600 किलोमीटर। बात करते हैं इसके Performance की, तो Performance भी बाइक काफ़ी अच्छी है, आपको बिल्कुल निराश नहीं करेगी। तो 34 bhp की पावर मिलती है आपको, 27 न्यूटन का torq मिलता है। पावर व्हील है वो सेकंड गियर में भी आपको लिफ्ट रहेगी आगे से, तो ग्राउंड से कम से कम इतनी लिफ्ट रहती है सेकंड गियर में भी। मैंने इसे कई बार कर चुका हूँ ऐसे, मतलब करा क्या अपना आप हो जाती है जब ये हम इससे कोई एक्सेलेरेशन देते हैं। और कंप्यूटर की बात करें तो थ्री हंड्रेड सी सी तक में कंप्यूटर बहुत सारे हैं, आर सी थ्री नाइन्टी है, निंजा है और आर थ्री है। तो उनसे कंपेयर करें तो 19-20 का आपको फ़र्क लगेगा Performance से, मतलब कि जब आपको इसे स्ट्रेच करोगे Highway पर या फिर आप इसे कभी हम प्रैक्टिकल लाइफ में चलाएंगे तो तब। तो इनलाइन 2 सिलेंडर और पैरेलल ट्विन में जो बात है वो तो सिंगल सिलेंडर में बात हो ही नहीं सकती है। तो मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ इसमें पंच की, मतलब कि पावर की। तो पावर में आपको ये अप्रोक्स आपको उन्हीं की जैसी मिलती है, तो आपको कभी महसूस नहीं होगा कि हाँ कम है पावर, और आपको अच्छा ही लगेगा फील, आपको स्माइल ला देगी चेहरे पे। इतनी पावर तो है इसके अंदर और आप इसे आसानी से ओवरटेक कर सकते हो, इतना आपको कॉन्फिडेंस आता है। और ओवरटेक से याद आया, इसका जो वेट बैलेंसिंग है वो 170 केजी है, आपको जितना मिलता है 169 केजी एक्यूरेट बोलूँ तो। तो इतना है कि ये हैवी बाइक हमको लगती है फील, और कभी भी आपको वॉबलिंग नहीं करेगी, कितनी भी आपको यहाँ पे आंधी तूफान कुछ भी आए भाई बाइक ना बिल्कुल ही वॉबलिंग नहीं करती है। आप कोई सी भी स्पीड पर हो तो आप इसे बिल्कुल ही ज़मीन से चिपक कर चलेगी और स्टेबल चलेगी बहुत ज़्यादा, हम कहते हैं इसको वो। और हम कॉर्निंग करते हैं तो फुल कॉन्फिडेंस आता है, क्योंकि इसके टायर हैं वो मिशलिन पायलट इसी रेडियल टायर हैं और काफ़ी अच्छी ग्रिप में प्रोवाइड कराते हैं, और इसमें पंचर भी आते हैं तो उसके बाद भी काफ़ी चलते हैं। तो मेरे इसके दो पंचर इसमें हो गए हैं और काफ़ी अच्छी ग्रिप अब भी ये प्रोवाइड कर रहे हैं मुझे।
और इसकी लाइफ भी काफ़ी अच्छी है, थर्टी थाउजेंड तक इसकी लाइफ है, क्योंकि मैंने इस बाइक को एक जगह और देखा था, उस बंदे की बाइक थर्टी थाउजेंड चल चुकी थी और टायर फिर भी आपको इसमें टेन परसेंट टायर बचा था। मतलब इसकी लाइफ इतनी अच्छी है और ज़्यादा कॉस्ट भी मतलब हम कह सकते हैं कि हाँ वैल्यू फॉर मनी इसके टायर्स हैं और ग्रिप भी काफ़ी अच्छी आपको प्रोवाइड कराते हैं। तो सर्विस की बात करें तो सर्विस की फर्स्ट सर्विस हुई थी मेरी ग्यारह सौ रुपये इसमें लगे थे, क्योंकि सेमी सिंथेटिक ऑयल डला था, तो उसकी सर्विस की काफ़ी सस्ती हो गई थी ग्यारह सौ रुपये की। और सेकंड सर्विस होती है इसकी बिल्कुल ही फ्री, इसमें चेकअप ही होता है, कुछ भी नहीं होता है, बस चेन ल्यूब भी होता है। अगर आप अपना खुद का चेन ल्यूब ले जाते हो तो आपका खुद का कर देंगे और सर्विस आपकी बिल्कुल फ्री होएगी, बस चेकअप ही होगा। और हाँ, थर्ड सर्विस में बात करते हैं तो थर्ड सर्विस में आपको इसमें बाईस सौ से पच्चीस सौ रुपये लग सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर सत्रह सौ पचास रुपये का फुली सिंथेटिक ऑयल लगता है टी वी एस का फिफ्टीन डब्ल्यू फिफ्टी, और इससे Performance थोड़ी थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है और वाइब्रेशन थोड़े से कम हो जाते हैं। थर्ड सर्विस मैंने इसमें स्पेंड करे थे बाईस सौ से पच्चीस सौ रुपये, और साथ में मैंने इसमें डलवाया था स्लीपर क्लच, जिसकी कॉस्ट थी फोर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो मुझे इसमें टोटल बिल आ गया था सेवेंटी फोर या फिर सेवेंटी टू का हंड्रेड का अप्रोक्स आपके इसमें बिल आ गया था सात हज़ार दो सौ रुपये। और आपने उसकी Video ज़रूर देखी होगी, मैंने इस बाइक में स्लीपर क्लच इंस्टॉल कैसे कराया, काफ़ी अच्छी Video बनी थी और लाइक मिले थे काफ़ी अच्छी तरीके से, तो आपने काफ़ी सपोर्ट किया उस Video को। तो ये थी इसकी थर्ड सर्विस। और बात करें इसकी फोर्थ सर्विस की, तो फोर्थ सर्विस में आपको paid service मिलती है। तो paid service के लिए मैं आपको बताता हूँ, इसके अंदर लिस्ट है, आपको लिस्ट जो है यहाँ पर स्क्रीन पर शो हो जाएगी पूरी। तो फोर्थ सर्विस में इसमें लगता है आपको five thousand three hundred and ten rupees. तो उसमें आपका चेंज होता है इसमें इंजन ऑयल, जो कि इस भाई ने कराया हुआ है थ्री हंड्रेड वी स्क्वायर, या फिर अगर आप चाहो तो इसके अंदर कंपनी का ही लगा सकते हो, या फिर जो उनसा मर्जी हो आप इसमें आपको इंजन ऑयल डलवा सकते हो। क्योंकि थर्ड सर्विस तक जो है कंपनी प्रोवाइड कराती है सारी चीज़ें, क्योंकि वारंटी देती है, इसीलिए अगर आप नहीं कराओगे तो वारंटी वो नहीं देंगी कंपनी। तो अच्छा यही रहेगा कि थर्ड सर्विस तक आप उन्हीं का इंजन ऑयल यूज़ करिए और फोर्थ सर्विस में आप इसमें आप अपना मन पसंदीदा इंजन ऑयल डाल सकते हो। तो इसमें लगा हुआ है इंजन ऑयल तेईस सौ रुपये का, और इसके अंदर ऑयल फिल्टर है टू सेवेंटी वन रुपीज़ का, और हमारा चेन क्लीनर है इसके अंदर एक सौ बारह रुपये का, चेन ल्यूब है हमारा एक सौ पंद्रह का, और Brakes pad इसमें रियर वाले इसने भाई लगा रखे हैं एक हज़ार पचास के, पर जो Brakes pad की कॉस्ट है वो छः दो सौ छः रुपये हो गई है। सेवेंटी परसेंट जो बाइक जो है ब्रेक अप्लाई होती है फ्रंट से होती है, और थर्टी परसेंट जो है बाइक यूज़ करती है रियर ब्रेक रुकने के लिए, स्टॉप होने के लिए। तो इस तरीके से जो आगे के ब्रेक है थोड़े से एक्सपेंसिव और अच्छी क्वालिटी के हैं, और पीछे वाले आपको थोड़े से थोड़ी सी कम क्वालिटी के मिलते हैं। और दो सौ छः रुपये इसकी इसकी प्राइस है, पर आप किसी और शोरूम पर देखोगे तो वहाँ पर अवेलेबल नहीं होगा। और नेक्स्ट है इसके अंदर कंज्यूमेबल चार्ज है एट्टी फोर रुपीज़, और फिर इसमें लेबर चार्ज लगा है इसके अंदर बारह सौ रुपये का, और इसमें लेबर चार्ज लगा है Brakes pad का एक सौ चौहत्तर रुपये का, और थोड़ा इसमें एल्यूमिनियम वॉशर मतलब कि एक वॉशर आता है वो लगा है। तो टोटल जो कॉस्ट आई है फोर्थ सर्विस की वो आई है five thousand three hundred and ten rupees. तो ये थी इसकी rr310 की फोर्थ सर्विस कॉस्ट। अब बात करें इसकी सिक्स सर्विस की, तो मेरे पास सिक्स सर्विस का डेटा है। तो एक भाई ने कराई थी, उसकी चल चुकी थी पच्चीस हज़ार तीन सौ अठारह किलोमीटर, और इसकी जो टोटल कॉस्ट आई थी वो thirteen thousand seven hundred ninety nine आई थी। तो उसमें क्या क्या चेंज हुआ था वो देखते हैं।
तो इसके अंदर हमारा चेंज हुआ था इंजन ऑयल जो जो कि हमारा मोट्यूल का तीन सौ वी था और हमारा शूटर लगा था लिक्विड मली का इसमें पाँच सौ रुपये का और इसमें हमारा वॉशर वही चार रुपये का और हमारा ऑयल फिल्टर हुआ था इसमें टू सेवेंटी वन रुपीज़ के लिए और फ्यूल फिल्टर हुआ था हमारा इसके अंदर वन फोर्टी फाइव का और हमारा इसमें एयर फिल्टर है तीन सौ अड़तालीस रुपये का, चालीस रुपये का इसके अंदर डिस्टिल वाटर डाला हुआ है कूलेंट के साथ मिलाकर। तो कूलेंट है इसके अंदर हमारा आठ सौ पिछहत्तर रुपये का इसके अंदर आपको कूलेंट मिल जाता है। और इसकी ड्राइव चेन है इक्कीस सौ रुपये की, मतलब कि ड्राइव चेन मतलब ये जो हमारी मेन चेन है ये, तो पूरा चेन सेट मतलब कि इक्कीस रुपये का चेन सेट है। और हमारा चेन स्पॉकेट है पीछे वाला, वही हमारा इक्कीस सौ पंद्रह रुपये का है, ये बड़े वाला आप इसमें चेन स्पॉकेट देख रहे हो तो ये वाला। और इसका फ्रंट चेन स्पॉकेट है वो हमारा छः सौ सत्तर रुपये का चेन स्पॉकेट, जो कंपनी की जो छः हज़ार रुपये का इसका चेन स्पॉकेट था पहले, उसके जो प्राइस है कंपनी ने थोड़े से कम कर दिए हैं और अब कर दिया इक्कीस सौ रुपये का चेन स्पॉकेट। तो पूरा आपको चेन सेट और रियर और फ्रंट चेन स्पॉकेट मिला के तो आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ का आपको पूरा बिल अमाउंट देना पड़ेगा, जो कि पहले हमारा छः हज़ार रुपये था सिर्फ चेन स्पॉकेट का। तो ये कंपनी ने थोड़ा कम कर दिया है प्राइस। और अब जो इसमें गोल्डन चेन भी आ गई है और कुछ पार्ट जो है कंपनी ने वो थोड़े सस्ते से कर दिए हैं। इसके अंदर हमारा ब्रेक पैड है, क्योंकि इसके ब्रेक पैड जो है वो सात से आठ हज़ार किलोमीटर चल के ही वो घिस जाते हैं, पूरे ख़त्म हो जाते हैं। और रियर वाले भी आप कह सकते हो हाँ सात से आठ हज़ार रुपये आपको ख़त्म हो जाएंगे। अब मेरी इसमें साढ़े सात हज़ार चल चुकी है और जो फ्रंट वाले इसमें जो ब्रेक्स हैं वो पूरी तरीके से घिस चुके हैं, तो अब मैंने चेंज कराऊंगा। और इतनी चलती है लाइफ। और इसकी जो कॉस्ट है इसमें बाईस सौ छत्तीस रुपये है और हमारे रियर ब्रेक पैड की कॉस्ट है दो सौ छः रुपीज़ और इसमें कंज्यूमेबल चार्ज लिया है डीलर ने दो सौ चौंतीस रुपये का। और अब बात करते हैं इसके लेबर चार्ज में कितना लगा है। तो चेन रिप्लेस का लगा है इसमें सात सौ आठ रुपये और हमारे लिए इसमें जनरल सर्विस लगा है ग्यारह सौ इक्कीस रुपये का और हमारे ब्रेक पैड का लगा है इसमें तीन सौ बावन रुपये का। और डिस्काउंट मिल गया है भाई को थोड़ा सा एक सौ सत्रह रुपये का। तो टोटल जो बिल आता है वो आता है thirteen thousand seven hundred and seventy nine rupees. तो ये इसका सिक्स सर्विस का कॉस्ट है और सत्ताईस हज़ार के बाद आपकी सिक्स सर्विस तो देखो मांगेगी ज़रूर, और उसके बाद हिसाब से आपको इसके ब्रेक पैड चेंज करने पड़ेंगे। तो भाई इस बाइक को लेने से पहले आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए और आपको थोड़ा सा बजट बढ़ाइए, क्योंकि इसका मेंटेनेंस थोड़ा सा हाई है हम कह सकते हैं, क्योंकि जितनी भी इसमें थ्री हंड्रेड सीसी से ऊपर वाली बाइक्स हैं उन सब के लिए थोड़ा सा मेंटेनेंस थोड़ा सा हाई रहता है। क्योंकि अगर आप इसमें डेढ़ सौ सीसी तक की बाइक्स देखें उसके अंदर मेंटेनेंस इतना नहीं रहता है, वो आसानी से आप इसे मेंटेन कर सकते हो और परचेज कर सकते हो और आपका फ्यूल कंजप्शन इसमें लो होता है। तो ये होता है इसका आर आर थ्री टेन करने के लिए मेंटेनेंस कॉस्ट जितनी भी है। तो बात करता हूँ इस बाइक के इसके पार्ट्स की, कितने इसके एक्सपेंसिव पार्ट्स हैं। तो मेरे पास इसमें थोड़े से इसमें पार्ट्स की रियल प्राइस है और ऊपर से पार्ट भी दिखाए हैं, तो आपको स्क्रीन पर शो हो रहे होंगे। तो एक मेरा दोस्त है, उसकी जो बाइक है वो क्रैश हो गई थी, तो इंश्योरेंस में वो ले गया था, तो इंश्योरेंस क्लेम में जो पार्ट्स होते हैं उनकी कॉस्ट मेरे पास है और फोटोज़ भी है। तो पहले बात करें इसका एक पार्ट है नीचे वाला, तो बाइक से फेयरिंग के नीचे वाला पार्ट है यहाँ पर, यहाँ पर लिखा हुआ है डू नॉट ब्लॉक. तो यहाँ पर इसका जो पार्ट है ये वाला सिर्फ ये हमारा ग्यारह सौ आठ रुपये का सिर्फ ब्लैक ब्लैक पार्ट। तो लाइट के साइड वाला पार्ट है इसका एक हज़ार एक सौ साठ रुपीज़ का, सिर्फ जहाँ पे स्क्रैच लगा हुआ है देखिए आप, ये सिर्फ इसका एक हज़ार एक सौ साठ रुपीज़ का है। और इसकी हेडलाइट है बाईस हज़ार पाँच सौ रुपीज़ की, इसकी सिर्फ हेडलाइट हेडलाइट है। तो क्योंकि एलईडी प्रोजेक्टर है तो इस वजह से थोड़ी सी महंगी है और ब्राइट है काफ़ी। और नेक्स्ट की बात करूँ, नेक्स्ट हमारा डंपर, इसका डंपर ही टूट गया था तो डंपर की कॉस्ट है दो सौ अठहत्तर रुपीज़, टू सेवेंटी एट रुपीज़। और बात है हमारे फिर इसके पैड की, रियर, तो हमारा रियर फुट पैड है, उसकी कॉस्ट भी है एट एटी रुपीज़। आप इसमें देख सकते हैं इमेज में, तो एट एटी रुपीज़ की कॉस्ट है रियर की। तो एक साइड फेयरिंग है, उसकी कॉस्ट भी इसमें दी हुई है, तो बाई तेईस सौ छब्बीस रुपये की इसकी रेड वाली फेयरिंग है, जिसमें हमें आर आर थ्री का स्टिकर मिलता है और Apache लिखा हुआ मिलता है। तो ये पूरा जो है बाईस सौ छब्बीस रुपये का है। और इसके अंदर एक और चीज़ है कि हमारा एक हज़ार अस्सी रुपये का सिर्फ एक सिंगल इंडिकेटर है, एक हज़ार अस्सी रुपये का। ये जो हमारे चार इंडिकेटर आते हैं एलईडी इंडिकेटर। और फिर हमारे इसके अंदर एलईडी टेल लाइट जो पीछे की, इसमें डे टाइम कह सकते हैं, बहुत प्यारी जो इसकी लाइट है, रियर लाइट, रेड लाइट, और उसकी कॉस्ट है सत्रह सौ अट्ठावन रुपीज़। तो पूरी लाइट ही रिप्लेस की गई थी, तो सेवनटीन फिफ्टी एट इसकी कॉस्ट है। तो अभी इनकी मेरे पास प्राइस है इन सही पार्ट्स के, तो मैंने आपको शो कर दिए डिस्प्ले पर। और आई होप का ये जितनी भी मैंने इन्फॉर्मेशन आपको दी है वो आपको यूज़फुल होगी, और आपको बाइक लेने से पहले आप ज़रूर सोचोगे कि मैं इस बाइक को मेंटेन कर सकता हूँ और इतनी सीसी इतनी सीसी की कैटेगरी तक की बाइक है मैं आपको मेंटेन कर सकता हूँ और चला सकता हूँ। और ये सही इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ दी है और आपको बिल्कुल डिस्प्ले पर शो किया है।
It starts with
तो यार बाइक में पावर है, पावर की कोई कमी नहीं लगेगी आपको। और ये कि आप सेकंड गियर में आपके से पावर भी लगेगी और थर्ड गियर तक आपका जो टायर है स्पिन करेगा हाईवे पर, आपका फुल स्पीड चलाते हो, तो काफ़ी अच्छी पावर है इस बाइक के अंदर। तो आई होप दोस्तों आपको काफ़ी Video अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो उसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और ये हमारी Apache R R three ten B S four variant. और अब बात करूंगा मैं आपको bs6 वेरिएंट की नेक्स्ट Video के अंदर, तो आप इसे स्टे ट्यून करिए और आपको डिटेल रिव्यू दूंगा bs6 का। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग और देखते रहिए NITIN Autoroids।
It starts with.